हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं CUET का यूजी 2022 का जो है बिजनेस स्टडीज़ का क्वेश्चन पेपर डिस्कस करने जा रहे हैं। किस तरीके के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए हैं ये हम इस वीडियो में एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं। एग्जाम स्लॉट अगर हम देखें तो ये फर्स्ट स्लॉट में हुआ था और किस डेट का हुआ था, 26 अगस्त को हुआ था। डिफरेंट डिफरेंट डेट्स को एग्जाम हुए थे, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। जितने भी डेट्स को एग्जाम हुए थे सारे आपको पेपर जो है एक एक करके अपलोड चैनल्स पे कर दिए जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जो है एक एक करके क्वेश्चन से। सबसे पहले बिजनेस स्टडीज़, ये हिंदी मीडियम काम कर रहे हैं, ठीक है। इंग्लिश मीडियम्स के भी क्वेश्चंस अपलोड किए जाएंगे सारे चैनल्स पे। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं। आप इस क्वेश्चंस को भी देख सकते हैं, मैं आपको नॉर्मली जो है बता दूंगा कि किस किस टॉपिक से रिलेटेड जो है क्वेश्चंस पूछे गए हैं और मैं आपको फटाफट इसके जो है आंसर बताऊंगा, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। जैसे अब इस क्वेश्चंस में क्या है, उस परीक्षण को पहचानना है जो किसी व्यक्ति के भावनाओं, प्रतिक्रियाओं, मूल्यों, तंत्र आदि के संकेत देता है। तो इसमें अगर हम देखें तो ये यहाँ पे क्वेश्चन से ही बता रहा है, जैसे भावनाओं तो व्यक्तित्व परीक्षण, तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड, कौन से परिश्रमिक जो है प्रोत्साहन स्कीम के अंतर्गत कंपनी के कर्मचारियों को बाजार मूल्य से कम दर पर कंपनी के शेयर दिए जाते हैं? तो ये होता है ऑप्शन, तो इसका हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी स्टॉक विकल्प, यानी ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, एक कंपनी के शेयर के निर्गमन पर होने वाले अस्थायी खर्चे की पूर्ति के लिए पूंजी की आवश्यकता, तो पूंजी की उगाही के लिए कौन सा मुद्रा बाजार प्रपत्र उपयोग किया जाएगा? तो वाणिज्यिक बिल। तो इसका जो हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सुमित रिवी लिमिटेड में एक उत्पादन प्रबंधक है, वह रिवी लिमिटेड में किस प्रबंध स्तर पर कार्य कर रहा है बताइए। तो मिडिल लेवल, तो मध्य स्तरीय प्रबंध, तो 20 का इसमें करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय शेयर बाजार एनएसई का भुगतान चक्र यानी सेटलमेंट साइकिल इसमें जो है हमें बतानी है, तो इसका हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन है T plus two, transaction plus two days, तो सी इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अब यहाँ पे क्या करना है, मैच करना है, कॉलम वन को कॉलम टू से जो है मैच करना है, किसका किससे जो है मैच होएगा इसको आपको ध्यान से पढ़ना है। तो इसका इसमें जो करेक्ट ऑप्शन आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर ए, इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा, ठीक है। इसको मैच कर लेना आप, मैं आपको आंसर बताया तो फटाफट। निम्नलिखित में से कौन सा नियोजन की एक सीमा है? तो इसमें नियोजन सफलता का आश्वासन नहीं देता, बिल्कुल ये सही है इसमें, तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो गया option number D. Next question देखते हैं, संभावित कर्मियों को ढूंढने और उनको कंपनी में नौकरी के लिए आवेदन करने की प्रक्रिया को जो है क्या कहते हैं, भर्ती। तो ए इसका इसमें जो है करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसका संबंध उन कार्यों की रूपरेखा तैयार करना है जिसमें नाना प्रकार के कार्य शामिल हैं, उच्च स्तरीय ज्ञान तथा कौशल की। तो इसका जो हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन मुद्रा बाजार का प्रपत्र नहीं है? तो राष्ट्रीय बचत प्रमाण पत्र, तो डी इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नियंत्रण प्रबंध का एक अनिवार्य कार्य है। बिना नियंत्रण उच्च कोटि की योजनाएँ भी उलट पुलट हो जा रही है, एक संग उलट पुलट हो जाती है। एक संगठन के लिए नियंत्रण का महत्व ज्ञात कीजिए। तो इसका जो हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन से अधिकार का उल्लंघन होता है जब विपणनकर्ता जानबूझकर अलग-अलग गुणवत्ता, ब्रांड, मूल्य व आकार की वस्तुओं को बाजार में बिक्री करने से मना करते हैं ताकि उपभोक्ताओं केवल उपस्थित उत्पाद को खरीदने के लिए मजबूर किए। तो ये चुनने के अधिकार से वंचित रखा जा रहा है, तो इसमें इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी, इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इस प्रणाली में कर्मचारियों को उन्हीं उपकरणों पर सीखना होता है जिन पर उन्हें काम करना है, लेकिन यह प्रशिक्षण वास्तविक कार्यस्थल से हटकर दिया जाता है। प्रशिक्षण की इस विधि को पहचानिए। तो इसका हमारा इसमें जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर सी, इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उस प्रक्रिया को जो संदेश को संप्रेषण के संकेतों में परिवर्तित करती है, जैसे शब्द, तस्वीरें, मुद्राएँ आदि को एनकोडिंग, इसका हमारा जो इसमें करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर बी, इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, श्रीमती कुमार पर्यावरण अनुकूल कारपेट का काम करती हैं, यह उच्च मूल्य वाले उत्पादक हैं। श्रीमती कुमार केवल नकदी बिक्री पर विश्वास रखती है, तो उनकी कार उनकी कार्यशील पूंजी की आवश्यकता होगी, तो निम्न कार्यशील पूंजी की आवश्यकता होगी। तो इसका इसमें जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट देख लेते हैं, यह कौन वह कौन सा दस्तावेज है जो उपभोक्ता द्वारा क्रय के सबूत के लिए प्रस्तुत किया जाता है? तो इसका हमारा इसमें जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा नगद प्राप्ति रिसिप्ट्स, तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट देखते हैं, यदि आप सभी चीज़ों को नियंत्रित करने का प्रयास करते हैं तो किसी भी चीज़ को नियंत्रित नहीं कर पाते। इस महत्वपूर्ण प्रबंधन नियंत्रण के सिद्धांत को जिसकी यह धारणा है, नाम बताइए। तो अपवाद द्वारा प्रबंध, तो इसका ए इसका इसमें जो है करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, लक्षित उद्देश्य की प्राप्ति एवं एक निर्धारित दिशा में बढ़ने के लिए दूसरों के व्यवहार या लोगों को प्रभावित करना एक गंभीर विषय है। तो इसलिए हमारा इसका जो इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, शक्ति की आवश्यकता। तो बी इसका इसमें जो है करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट देखते हैं, एक हैंड सैनिटाइजर उत्पाद करने वाले को 5000 लीटर उत्पादन का आदेश प्राप्त हुआ है, जो कि 250 लीटर बोतलों में पैक होना था। इस लक्ष्य की पूर्ति के लिए प्रबंधकों को दो शिफ्ट में ज़्यादातर संचालन करना था। प्रबंधक पचास पाँच हज़ार लीटर बनाने में सक्षम है, किंतु ईंधन की लागत बढ़ने से वितरण की लागत बढ़ गई है। तो क्या प्रबंधक, तो इसका जो हमारा इसमें करेक्ट होगा वो होगा केवल प्रभावपूर्ण है, तो ये इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट देखते हैं, फिर यहाँ पे सूची वन को सूची टू से मैच करना है, तो इसका जो हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन है। कार्य विभाजन का अगर हम बात करें तो विशेषज्ञता, समता का अधिकार जो है ये फर्स्ट से मैच होगा, ठीक है। फिर आदेश, हर वस्तु का निर्धारित स्थान और निर्देश की एकता, नेकी एवं न्याय। तो इसका जो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, सॉरी, एक अधिकारी एवं एक योजना, तो सी इसका इसमें जो है हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, योजनाएँ दूसरे निर्णयकर्ताओं के साथ साथ उच्च स्तरीय एवं मध्य स्तरीय प्रबंधन बनाता है। प्रबंधक को इनमें परिवर्तन की ना तो अनुमति होती है और ना ही प्रबंधन को स्वेच्छा से काम करने की अनुमति है। तो इसका जो हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, नियोजन रचनात्मक को कम करता है। तो बी इसका इसमें जो है हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, संगठन एक प्रक्रिया है जो योजनाओं के कार्यान्वयन को आरंभ करती है, कैसे? तो इसका जो हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, शीघ्रवर्धी द्रव्य है एक, तो इसका जो हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर बी, इसका इसमें करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट देखते हैं, किस उपभोक्ता अधिकार का उल्लंघन होता है यदि विपणनकर्ता उपभोक्ता को अपने अधिकार एवं दायित्व की जानकारी लेने से रोकते हैं? तो इसमें जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार। नेक्स्ट देखते हैं, मैस्लो की आवश्यकता कम अभिप्रेरणा के अनुसार निम्नलिखित सही क्रम में रखिए। तो इसका जो हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, इसका इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। ठीक है, बाकी क्वेश्चन जो है हम नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे। Thank you.